इस बीच हमारे सहयोगी जितेंद्र बहादुर सिंह ने Mukhtar Abbas Naqvi से बातचीत की है। क्या कुछ कहना है Mukhtar Abbas Naqvi का, आपको हम सुनवाते हैं।
उन्होंने इस्तीफा दिया है, पाँच पन्नों का इस्तीफा देकर के ये कहा है कि Rahul Gandhi कई ऐसे लोगों से घिरे हुए हैं जो कि अनुभवहीन हैं।
देखिए, मैं ये जो फैमिली फोटो फ्रेम में फिक्स पार्टी का पलायन प्रोग्राम है वो शुद्ध रूप से डायनेस्टी की एटोक्रेसी का नतीजा है। जिस तरह से अहंकार, सामंती अहंकार चूर चूर करके लोगों के, इनके नेताओं के दिमाग में भरा हुआ है, आज तारीख, आज की तारीख में भी Congress वेंटिलेटर पर है, लेकिन इनका अहंकार एक्सीलेटर पर है और इसी का नतीजा है कि इनकी पार्टी में ये पलायन प्रोग्राम चल रहा है।
Ghulam Nabi Azad का पार्टी छोड़ करके जाना, ये बताया जा रहा है कि और भी नेताओं की फेहरिस्त है जो कि Sonia Gandhi को इस्तीफा सौंप सकते हैं। क्या Congress पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है?
देखिए, मुझे लगता है अभी डूबता जहाज कहना तो अन्याय होगा उनके लिए। डूब चुका है जहाज, <laughs> तो अब कौन उसमें जो, जो रहेगा वो भी जाएगा, तो इसलिए जो है पलायन प्रोग्राम चल रहा है। और उसका मुख्य कारण जो है, मैं एक बार फिर कहूंगा कि जो सामंती अहंकार है, वो सामंती अहंकार जो है वो का, Congress का बंटाधार कर रहा है।
Rahul Gandhi Rahul Gandhi का नेतृत्व जिस तरीके से उन्होंने इस नेतृत्व पर सवाल उठाते हुए कहा कि वो जिस तरीके से काम करना चाहिए, जो पुराने नेता हैं उनको सही तरीके का सम्मान नहीं मिल रहा।
देखिए, एक तो पहली बात यह कि नेताओं को सम्मान नहीं, नंबर वन। दूसरा, वो आज भी उनकी तलाश होती है तो प्रॉक्सी प्रेसिडेंट की होती है, डमी प्रेसिडेंट कैसे मिल जाए उनको, ताकि जो है वो सरकार पार्टी वो चलाते रहें। आज, आज जो, जो भी बची खुची है उनकी, और उनका डमी या प्रॉक्सी प्रेसिडेंट सामने रहे, तो वो भी कोशिश भी वही करते हैं, उससे ज़्यादा आगे नहीं है।